आदर के तायब साब, विशी साब, पाशिक साब और यहां पर उपस्तित सब आदरने सजनों के लिए मैं गीता का एक नया तरीका की सोच लाया हूँ कि सबो, मैंने को थोड़ा साब पता चल गया था कि यहांपे इस्टूरेंट्स ज़ादा हैं और इस्टूरेंट्स की जो यंग जनरेशन हैं, वो गीता को कैसे समझती है और कैसे ग्रहन करेगी, उनको हमें एक नहीं तरीके से गीता का समझाना पढ़ेगा, और एक नहीं तरी के से उनको विवरन देना पड़ेगा, जिससे कि वो उससे जुडाव हो सके और उनके लिए जुडाव, हमारे लिए जुडावोना, उनके लिए बहुत ज़ूरी है तो मैं ये कहना चाहता हूँ, पीता का जो जनम हुआ, वो बहुत ही एक ऐसे परिस्तितियों में हुआ जहां पर अग्यान बहुत ज़्यादा था अनिश्टाइं बहुत ज़्यादा थी और अधर्म बहुत ज़्यादा था और वो था माभारत का मेतान अर्जुन अगर मेरा एक कोशन है अगर आर्जुन को ड़ नहीं लगता, तो क्या गीता का जनम होता है, मेरी हिंदी बहुत कमजोर है, मेरी संस्क्रीट बहुत ही जादा कमजोर है, मेरी इंग्लिस बढ़ी अच्छी है, तो मेरा, मैं एक बहुत बेसी कोश्चन है बच्चों से, कि अर्जुन को अगर ड़ नहीं लगता, उन परिस्तियों में, तो क्या गीता का जनम होता, तो क्या गीता का जनम मुनश्चे को डर से जीतने का एक भूल मंद्र दिया गया है, हर आत्मा में और हर शरीर में एक दर की भावना है, उसका एक मानसिक स्थिति है, जो उस मानसिक स्थिति को गवर्ण करती है उस शरीर को, तो हम लोगों ने देखा गीता का जनम अर्जुन के डर से शुरू हुआ, गीता के अधारा दहाए हैं, अधारा दहाए को आप अगर बहुत ध्यान से ब्रेक करेंगे, तो पहले छे या साथ अध्याए सिरफ परिस्तितियों पे हैं, और सिरफ मानसिक परस्तितियों पे हैं, सिरफ उस पे हैं जिस पे की एक करम योगी, योगी, लार्ज योगी और मानसिक इस्तिति क्या होनी चाहिए उस पे हैं, उसका ग्यान है, अगले चार अगर अध्याए हैं, वो भगवान के उपर हैं, भगवान क्या है, भगवान कैस उपस्तित हुआ और ग्यारवे अध्याय में अगर आप देखेंगे तो अर्जुन को भगवान ने देव शक्ती दी आंखें दी इससे की भगवान को देख सके ग्यारवे अध्याय में भगवान की उत्पत्ती होती है अर्जुन को पूरा देव रूप देखने को बिलता है औ मानव को कैसे अपने को इतना कंठिन इस्तितियों जो कहते हैं गीता का सारा सार और सारा गीता में सब कुछ लिखावा है कि अपनी परिस्पितियों से कैसे बर सकते हैं उसका बहुत सार शुथरा बारा से अक्ठारा धाये में लिखा हुआ है उसने सिरफ और सिरफ अगर हम निचोर निकाले तो उसका निजोर ये है कि आप जब धीता पड़ते हैं आपके अंदर इतनी मजबूती आती है आपके अंदर इतनी हिम्मत आती है आपके अंदर इतनी ग्यान आता है कि आपको अपनी कमजोरियां और अपनी प्रिशानियां अपनी कोई भी प्रॉब्लम्स आपको हर question का जौब देती है, हर problem का answer देती है, that is why Gita is called the answer of all the problems of all the human beings. गीता के पास सब answer है, हमारी परिस्तितियां, हमारे दिन चल रहा, यह नहीं है कि day to day बाद हमारी आज की परिस्तिती में कोई problem हो दकी है, लेकिन उसका answer सिर्फ गीता में है, और गीता में हमारे को क्या दिया गया है, ग्यान, आठ और हिम्मत भी गई है, कि आप करम करें, करम से आगे बढ़ें, और करम की वजह से आपको जो फल के पराफ्पी होगी, उस फल ने कहीं लिखा होगा, कि आपकी problems खकाम होगी, और अगर आप पहने आठ अध्याएं देकेंए, आठ अध्याएं में तीन अध्याएं करम के हैं, करमा, आप मुंझे ब बड़ा पादव I mean बड़े भाई धरम गुरू, धरम के मास्टर, धरम के विग्याता विद्वाण, युदिष्टा वह तो भगवान ने युदिष्ट से कुए नहीं रा ग्यान दिया, भगवानने युदिष्ट को क्यों नहीं गीता का सुनाया बगवान ने गीता को युदिस्टर को क्यों नहीं बताया जब कि वो धरम की बार बता रहे थे धरम के बारे को बता रहे थे और धरम की लड़ाई जा रहे थे और उन्हें गया यह अदम हो रहा है मैं धरम की लड़ाई लड़ा हूँ मैं धरम की तरफ से घड़ा हूँ और मैं जो 50 ही हूँ मैं लटाञी नहीं करेंगा लेकिन धरम का साहते ना करेंगा मैं माउस मि जास चड़ा हूँगा जा धरम का साहतेज ना मुझे लेकिन सबसे बड़ा धरम भी योदिश्टर था तो ये question कहां से arise होता है कि भगवान ने युदिस्टर को ना देकर अर्जुन को ग्यान दिया नहीं पड़ी मेरे को हिंदी पड़ने में भी थोड़ा कस्ट होता है और मेरे को बड़ी मुश्किल लगती है इसलिए मैंने नहीं पड़ी मैंने जो घीता का विचार है वो एक ट्रक के पीछे से पड़ावा है और वो एक जो की मेरी 12 साल का हूँआ या 14-15 साल का हूँआ करम ही धरम है एक ट्रक के पीछे लिकावा था करम ही धरम है और वो संटेंस मेरी जिन्दी के और मेरे मश्टिक में घर कर गया है और मैंने हमेशा उस संटेंस के बार करम को हमेशा आगे रखता है और धरम को पीछे रखता है मैं यह नहीं कहता कि मैं धरम नहीं करता या धरम बंदिर नहीं जाता या धर्म का गुन्दान नी करता या भगवान का गुन्दान नी करता या भगवान में मानेता नी रखता मैं सब करता हूँ और मैं सब भगवान के जो ग्यान है उसको अर्जित करने की कोशिश करता हूँ लेने की कोशिश करता हूँ लेकिन जब धरम और करम में चूज़ करने की बाद आएगी आज भी मैं करम करके इस्तियां को ठीक करूँगा ना कि भगवान की भक्ति में या मंदिर में जाकर परिस्तियों को ठीक करूँगा मैं खड़ा होके अपने करमों से अपनी परिस्तियां ठीक करूँगा और भगवान का नाम हर वक्त अपने दिन में रखूँगा और अपने दिमार के रखूँगा इसलिए जुदिस्त को गयाद नहीं मिला यह वो धरम धरम भीव था धरम का बहुत अड़ा योद्धा था धरम का कभी उसने आसप्टे बोला ही नहीं हमेशा सप्टे बोला हमेशा भगवान की पार्णा करी हमेशा वो करा लेकिन उसने जो एक करम करा जो उसने एक करम करा उससे उसकी श्रती हो गई वो करम क्या था नए बच्चे बैखे है छोटा सा दुरौती का चीर हरन त्रोपी कचिर हरन जो, नहीं सरी हरन का कारण वो बने कारण वो बने यहाँ दाव पे लगा दिया था और दाव पे लगा दिया था तो उन्होंने अपना धरण वहीं पे नस्ट कर दिया था और अगर आप बहुत दिनावां से समझेगे तो भगवान की पहली एंट्री महाबारत में द्रॉपती की इची रहाद नहीं हुई थी जब उसने का ए दौर का धीश और ए परमात्मा मेरी रक्षा करो तो मेरे ख्याब से बोलता है मैं प्यानी हूँ मैंने नहीं पढ़ लगा ना भावालत पढ़ लगी ना मैंने लेकिन मेरी जो सोच है आप लोग बिल्कुल बताएं कि पहली एंट्री जिसे कहते हैं न हीरो के एंट्री बगवान तो हीरो ही है क्या तो बगवान की एंट्री और हीरो के एंट्री माभारत में शायद आप मैं अपर रहा है मनू जी सबसे पहले सबसे पहले बगवान को दौर का धीश जाना जाता था और दौर का धीश से माना जाता था लेकिन माभारत में उनकी एंट्री एक दौरती के चीरा रहने हुई और धौरती का उनने जो बचाव करा उसकी वज़े से उनकी मानेता और धरम की लक्षा हुई और धरम का लक्षा होना बहुत बड़ी बाद थी और आपको मैं बताना चाहूँगा किसनी का जरम क्यों हुआ क्योंकि गीता में एक बहुत बड़ा अध्याय है और बहुत बड़े मेरे कहल से 700 में से 2-4 च्छ लोग तो जरूर होने कि आपके जीवन का आर्थ क्या है आप कैदा हुएं तो किस के हुएं आपने ये जीवन की जो योनी मिली है यह यो योनी मिली है वो क्यों मिली है उसका अर्थ जानना बहुत बड़ा जहुरी है और उस अर्थ से ही गीता का समझ और गीता की सही समझ आपके पास आएगी क्रिश्ट पर्वान का जलन का अर्थ क्या था तो उनके मामा तंश अधर्मी थे और अधर्म फिला रहे थे और उस अधर्म को कतम करने के लिए और उस अधर्म को समाप करने के लिए और धर्म की स्थापना करने के लिए शिरी कृष्ट जी ने जनम लिया राइट आठवी संदाम थी आठवी उनका जनम कहा हुआ और करम भूमियों की कहा थी और उनका अर्थ क्या था जिने करेका अलग है उनका जना जेल में हुआ करम चेत्र मत्रापुलेंस क्या बोलें कि देख गोड़ गोड़ का उन्होंने हर वर हर वहां पे हर उससे लड़ाई करी अंगली पे गोड़न पार उठाया सबकी रक्षा करी धरम का परसा करा वहां पे उनका करम चेत्र सा और उन्होंने ग्यान कहां दिया महाँ बाहरत के गुरू चेत्र में दिया किसको दिया अरजन को दिया अरजन को इसलिए अरजन को क्योंकि वो सबसे बड़ा करम भी था वो सबसे बड़ा योदा था और उसके जो एक्जामपल मानकर भगवान ने उसको जो ग्यान दिया वो ग्यान हमारे को ट्या और पांज जा तोसो वर्षों से वो ग्यान चलता है और हम अगर हम किसी तरह अर्जुन के कि तरहां उस ग्यान को ग्रैन कर सकेंगे तो हम बहुत बड़े एक जोता बन जाएंगे एक बहुत बड़े अर्थ बन जाएंगे मैं आज बच्चों के दिए बोलना चाहता हूँ सिरफ और सिरफ आप दस शब्द अगर आपने इस इस वर्क्शाप से सीट लिए पर्मात्मा आत्मा एक पर्मात्मा है जो बगवान है सिस्टी का रोचट दे क्रियेटर अफ दे लिवर्स एंद दे क्रियेटर अफ दी नेचर बगवान ने दो चीज़ बनाई है एक ब्रहमान बनाए है और एक नेचर बनाई है ब्रहमान इतना बड़ा है कि उसका कोई छोड़ नहीं है and मैं तो यह कहता हूँ time, maybe time is eternal, the god is eternal hence God is time, time is God time is eternal, time कोई छोड़ नहीं है कोई पता पता नहीं है और धग्वान का कोच पता नहीं है जिस दोड़ से उस दोड़ तक ब्रहमान इतना बड़ा है कि हमें पता ही नहीं कितना बड़ा है तो परमात्मा जिसका की आत्मा हर S.O.U.L Seed of Your Lord भगवान का अंश जो आपके अंदर है वो आत्मा है और आत्मा की English Soul तो भगवान का अंश आपके अंदर है और जैसे जैसे भगवान ने भगवान ने क्या आपको धर्ती की जैसे मैंने बताया कि एक बर्मान है एक नेचर है बर्मान में धर्ती का जनम 5 billion years old है The Earth has been created 5 billion years before and the humankind is around 6,000 to 7,000 years old only सिर्फ दस जीरों का फरक है तो 88 लाख योनी जो 88 लाख योनी या 84 लाख योनी का जो बात करते हैं भगवान ने जो नेचर बनाई है, धर्ती बनाई, भर्मान की धर्ती बनाई और उसके बाद एक नेचर बनाई जो नेचर के जो चुरफ सी लाख योनी बनाई उस योनी में बनाने में भगवान को पांच अलब वर्ष लगे और पांच अलब वर्ष के बार छे हजार साल पीछे उसने इनसान की रशना करी इनसान की रशना जब उसने करी इट इस ए प्रॉक्सेस और इवैल्यूशन योनी एक योनी से जाके दूसरी योनी में जाएगा और 88, 84 लाट योनीों से निकल कर आपको एक मुनिश्य की योनी मिलेगी मुनिश्य की योनी इसलिए मिलेगी क्योंकि आपने 84,000 योनीों को भोगा है उसका फल, करम और फल आपका मुनिश्य का शक्ती, इंडरी, मस्तिक, मन, सबसे उच्छ और सबसे हाईएस क्लास का है और जो आपके जो सेंसे हैं, वो थी आप, इस आपी बेस्ट, तमाइन इस दी बेस्ट और इस दी बेस्ट, और फाई बिलियन इयर्स और इस दी इस दी बेस्ट, और भगवान ने ये, मैं पहले की बता चुका हूं, भगवान ने मुनश्य की रचना इसलिए करी कि कोई ना कोई इस संसार में, इस प्रमांड में भगवान का नाम दे सके भगवान के प्रती भक्ती रख सके, उनके प्रती शक्ती रख सके, अगर और कोई प्रानी भगवान का नाम नहीं देता है, भगवान की रचना और उसकी शक्ती और भक्ती में ध्यान नहीं रखता है धर्व, अधर्व, धर्व, अधर्व, मैंने बताया कि कैसे सई चीच को सई नहीं करा, एक धर्वन और तुना चाता हूं मैं करन का, क्या करन पांडम नहीं था? क्या पांडों का भाई नहीं था क्या उसकी कोई गलती थी कि उसने जर्म लिया उसकी कोई गलती नहीं थी और उसकी जैसा दानी उसके जैसा योदा उसके जैसा आप्मी पूरी गिता में भगवान से श्री क्रिशन भगवान से नुचे कोई नहीं है अगर मेरा वो हो तो मैं क्रिशन जी को सबसे उपर भगवान क्रिशन जी को उपर उसके बार भगवान करण को क्युंकि अगर करण को भगवान को जाकर करण से मानना पड़ा अगर वो नहीं मानते खुंड़ला को कवच तो ना अर्चुन जीच सकता था ना पांड़ा जीच सकता था ना माभारत की रचना और उसका जो रचना और जो इसका results निकला वो सही हो सकता था भगवान जी को जाकर उसको मौनना पड़ा लेकिन कर्ट ने भी एक गलती करे जैसा ant वैसा काव उनोंने धिर्योधं का यन खाया अधर्म का खाना काया और जो अधर्म का खाना खाया वो अधर्मी हो गया क्रिशन की महाभारत में लिखता है कि जब अरजन तीर चलाता था तो करन का रथ तीन या चार फिलान दूर जाता था और जब कार फूर चलाता था तो अरजन का दो या तीर फूट जाता था और भगवान श्रीकिशन हमेशा ये कहते थे वा, वा, क्या युद्धा है, क्या ती चला है और एक दिन अर्जुन ने पूछा कि भगवानी क्या उस्ता है आप मेरे सार्थी हो या कंड के सार्थी हो आप उसकी, मैं चलाता हूँ ती कदम पीचे जाता है, आप वावा करते हो और मेरा एक गदम पीचे जाता है रख, तो आप करते हो कि वह वावा वगवान ने गाए आपके रथ पे मैं बेठाओं, ब्रहमा जी बेठे हैं हनुमान जी बेठे हैं और सब आपके रथ की रख्शा गत रहें उसके बाद भी कर्ण का एक किर एक कदम आपको पीछे कर दिता है उसके पास कोई नहीं है और आपका तीर सिर्फ आपको दो या तीन कदम पीछे करता है तो उससे बड़ा बहुत ज़्यादा था तो ये भर्वान ने चूज करा धर्म और धर्म के बेहाद में कि कांट कांट जाएगा करम तो करम है और सबसे पहले हम एक और बात करते हैं What is the difference between a death and a moksh या मुर्तियू और मोक्ष में क्या खरक है हाँ प्लीज येस भगवान ने जो अपना सीट जो अंदर से सीट निगाले कर आपको दिया है वो भगवान से जुड़ जाना moksh की बरापती है अब आप मोक्ष क्या है आप कोई मुझे बताएगा moksh क्या है आप मोक्ष क्या है अब आप मोक्ष की इसलिए बात करते जाते हैं क्योंकि हमें भगवान बनना है हमें भगवान बनना है हमें भगवान में लीन होना है हमें भगवान में लीन होना है हमें भगवान जिसने हमारे को जनम दिया है हमारे को उसी में बनना है और सरकल को पूरा करना है और उस नियती को करना है और science क्या कहती है science कहती है neither the mass or technology can be created it can be only changed from one form to the other form तो हमारे हम तो create हुए नहीं हम तो create हुए तो विलीम भी उसी में होंगे क्योंकि we cannot be created सर बहुत ज़्याद है अगे तो में पस combination of the soul of the person to the soul of the God जिस दिन आपकी आत्मा भवान की आत्मा में लीन हो जाएगी उस दिन आप आदमी से भवान बन जाएगे और भवान नहीं ही sister की शुरुआत करी थी तो it is like a complete cycle जिसे कहते है जहां से शुरुआत हुई अभवाई के जब ही आपको मोक्ष मिलेगा जब यापको राम मिलेगा और जितने भी आपने पर कस्ट पाए हैं जितने भी इस योनियों में कस्ट पाए हैं उन जोग्यों से ये आपको राम मिलेगा बहुत ही साथे knowledgeable इंसान है ये और बहुत ही गजब का काम कर रहे हैं भात्रास साथ बताई चुके हैं 18,000 इंजीनियर्स इन्होंने अब तक प्रिव्यूज कर दिये हैं तो डॉक्टर बना रहें इंजीनियर्स कर देख पांड ने यह संकल्प किया है कि दो सो बच्चों को 201 सॉरी या बच्चिया निए शिरफट चात्राइं सिरफ गर्ल स्कूड्न्स उनको वो Engineering की पढ़ाई मुफ्त कराएंगे तो ये सारे courses free कराएंगे 4 साल के रिए उसका criteria क्या रहेगा Merit and economical condition गदब का भाव है इनका एक फोटी सी चीज़ और मैं कहूंगा उसके बाद कौशिक साथ दोलेगे भावबास साथ की तो आप लोगोंने कीता पे discoveries देखी की गजब गजब की चीज़े इन्होंने छाट के लाए इन्होंने जब मुझे एक बार कहा कि गीता से मनुष्य को धन की भी प्राप्ती होती है तो मैं चक्कर में पढ़िया मैंने का ऐसा गीता में कहा कहा है मुझे तो कहीं दिखता नहीं है तब फिर इन्होंने कहा नहीं साथ अठार्वे अध्याई के आखरी स्लोग में ही आगी ताप मुझे समझ में आया यत्र योगेश्वरा कृष्णो यत्र पाथो धनो धरा तक्त्र श्री विजियो भूतर द्रवा नीतर मतर्म अब इस श्लोग में ये काया है कि जहां भगवाद श्री कृष्ण है जहां अर्जुन है वहां श्री है श्री का मतलब मैं देखे इस लोग को पहले जादे गए कभी मेरे इस तरफ विचार नहीं है कि ये क्यों कहा सब मैंने सोचा ठीक है नीती उसी तरफ है पर अब तु यहाँ पर ये बात कह गए है संजे कि वही श्री है श्री का मतलब एश्वर है धन, संपत्ती शोबा तो पर इसमे एक गूर बात और कि श्री क्रिष्ट कहां नहीं है कांकर में मौझूद है तो क्या हर जगे श्री और हर जगे श्री है धन, संपत्ती, एश्वर है वहाँ पर छोटी सी छोटा सा राइडवाब लगा दिया जहां श्री क्रिष्टन है और जहां अर्जन अर्जन नहीं हर जगे है अर्जन बन जाए हम अर्जन बन गए श्री आईगी ही आईगी अर्जन मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि बड़ी ओनेटली उन्होंने ये एक्साइब आईगी क्रिष्ट और्फूरी एक्साइब थे जहां आईगी